गमला क्यों तोड़ दिया ये? गमला क्यों तोड़ा?
हेलो गुड आफ्टरनून दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग एकदम बढ़िया होंगे और घर पर खूब मज़े कर रहे होंगे। तो गाइज़ आज की व्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूँ मैं दोपहर से और अभी हो रहा है टाइम लंच बनाने का। तो आज मैं लंच में बनाने वाली हूँ कुछ ख़ास और कुछ बहुत ही टेस्टी। तो पापा लेकर आए हैं ये कद्दू की बेल। तो ये जो बहुत सिरे की होती है वही वाली कद्दू के टुक और ये है गब। तो इसको हम बहुत अच्छे से बिन के काट के उसके बाद हम इसको धो लेंगे और इसका जो पानी होगा उसको छान कर फिर जाके इसकी सब्ज़ी बनाएंगे। तो इसी का काबा मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और अगर काबे में गब के पत्ते ज़्यादा होते ना, जो ये ऊपर से मोड़ के रखा हुआ है, तो और भी ज़्यादा टेस्टी होता है। तो तो चलिए शुरू करते हैं आज का लंच बनाना। तो सब्ज़ी मैंने काट ली है और उसके बाद मैं इसको धोकर छान कर लेकर आ गई हूँ। तो ये देखिए कितना बारीक कटा है, जितना बारीक कटेगा उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो इसे हम लोहे की कढ़ाई में ही बनाएंगे और सरसों के तेल में। तो सरसों के तेल में मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। जीरा जब भुन गया है तो मैंने इसमें थोड़ी लाल मिर्च डाल दी है, क्योंकि इसमें इसके अलावा और कुछ भी नहीं पड़ेगा। तो जहाँ पे हरी सब्ज़ी होती है वहाँ पे लाल मिर्च का तड़का लगना तो बनता ही है। तो ये देखिए लाल मिर्च का, लाल मिर्च भी भुन गई है। तो उसके बाद मैंने तुरंत इसमें डाल दी है सब्ज़ी। तो मसालों में अभी कुछ भी नहीं डाल रही हूँ सिवाय नमक के। तो स्वाद अनुसार मैंने नमक डाल दिया है, क्योंकि ये सब्ज़ी ज़्यादा है और कापा बनाने के लिए इतनी सब्ज़ी ज़्यादा होगी तो मैं थोड़ी सी सूखी सब्ज़ी निकाल दूँगी। और सूखी सब्ज़ी के लिए हमें हल्दी धनिया इसकी ज़रूरत नहीं रहती है, बस नमक होना चाहिए और लाल मिर्च का तड़का लगा हुआ होना चाहिए। तो इसको मैं बस पकने के लिए रख देती हूँ। जब ये सब्ज़ी पक जाएगी, थोड़ी सी सूखी सब्ज़ी मैं निकाल दूँगी टपकी के लिए और बाकी का जो बचेगा उसका हम कापा बना लेंगे। तो जब तक सब्ज़ी पक रही है मैं चढ़ा लेती हूँ चावल। तो जब मैं किचन में आई हूँ तो फटाफट से सारे काम कर लेती हूँ, ये नहीं कि मैं सब्ज़ी पकने का इंतज़ार करूँ उसके बाद चावल चढ़ाऊँ। तो फटाफट से चावल भी पक के तैयार हो जाएंगे। तो फटाफट से मैंने चावल भी चढ़ा दिए हैं और जल्दी से चावल भी पक जाएंगे। तो फिर इसकी जो हवा होती है वो भी निकालने में टाइम लगाता है और फिर हम ज़बरदस्ती कुकर की हवा निकालते हैं तुरंत भात बना के, तो फिर उसके बाद कुकर भी इस तरीके से ना ख़राब हो जाते हैं। तो चावल टाइम पे बना लो और उसके बाद उसे थोड़ा देर रेस्ट के लिए रख दो तो चावल भी अच्छे बनते हैं और कुकर भी ख़राब नहीं होता है। तो देखिए सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, दिख रही है ना एकदम अच्छी और इसमें लाल मिर्ची कितनी अच्छी दिख रही है। तो पापा लोगों को इस तरीके से अगर लाल मिर्ची दिख जाए तो बड़ा मज़ा आ जाता है। और ये है बेसन बेसन में मैंने मिक्स गोल्डी सब्ज़ी मसाला डाल दिया है। तो यही मसाला डालती हूँ मैं जब भी कोई नॉर्मल सी सब्ज़ी बनानी होती है और जब कुछ ख़ास बनाती हूँ तो उस टाइम पे मैं कुछ अलग मसाले यूज़ कर लेती हूँ। तो बेसन और मसालों को मैं पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और थोड़े से खट्टे स्वाद के लिए मैंने इसमें डाल दिया है मट्ठा। तो मट्ठा मैंने अभी कम ही डाला है और मट्ठा भी थोड़ा कम ही खट्टा हो रहा है, इसलिए मैंने इसको डाल दिया है पकने के लिए। और जैसे जैसे ये पकेगा तो इसका जो स्वाद है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर खट्टा कम हो रहा होता है ना तो वो पकने के बाद थोड़ा उसका जो खट्टापन होता है वो बढ़ जाता है पकने के बाद। तो ये देखिए कापे के लिए मैंने इसमें घोल डाल दिया है। तो जैसे ये पकेगा एकदम मस्त हो जाता है और इसका कापा हो गया और पालक का कापा हो गया। तो ये दो कापे मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये देखिए दोस्तों, कापा बनके एकदम तैयार हो गया है और देखने में भी कितना ज़्यादा टेस्टी और कलर भी कितना ज़्यादा अच्छा आया है इसका। जिन लोगों ने ये खाया होगा और जिन्हें ये पसंद होगा ना तो उनके मुँह में ज़रूर पानी आ गया होगा। तो चलिए अब कर लेते हैं खाना लगाने की तैयारी। तो फटाफट से पहाड़ी स्टाइल में ही काट लिया है मैंने खीरा भी, गोल करके नहीं काट रही हूँ। और क्योंकि मुझे ना ये लंबे तरीके से काटा हुआ ही पसंद है, इसमें हम डालेंगे घर का पिसा हुआ नमक। तो पहाड़ी स्टाइल में कटा हुआ खीरा ऊपर से घर के स्टाइल का उसमें नमक जब पड़ेगा ना तो वो और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। तो चलिए लगा लेते हैं थाली और सबको खाना खिला देते हैं। चावल डाल दिए हैं और साइड से डाल दे रही हूँ मैं ये कापा और सूखी सब्ज़ी में सुबह के बने हुए आलू भी हैं तो वो भी डाल देती हूँ। और अभी मैंने एक कटोरी में सूखी सब्ज़ी भी निकाल के रखी हुई थी कापे की तो उसे भी डाल देती हूँ। और ये देखिए, ये है भुनी हुई लाल मिर्च तो इसे थाली से ऊपर से इस तरीके से रखूँगी ना तो पापा लोगों को देखते ही खाने का मन करेगा क्योंकि उन्हें मिर्च तो खाने में ज़रूर चाहिए रहती है। तो घर में सभी लोग इस तरीके से खाते हैं। तो देखिए थाली लग रही है ना एकदम सुंदर। तो जी दोस्तों, खाना पीना तो हमारा निपट चुका है और आज देखिए कमरे की हालत कैसी हो रही है। तो आज क्या हुआ कि हम मैंने बिस्तर बाहर पे डाला था तो सुबह से आज अच्छी सी धूप आई थी तो बिस्तर बाहर ही था और अभी दोपहर का टाइम हो गया तो थोड़ा सा रेस्ट करने का टाइम हो गया तो मैं फटाफट से एक बार बिस्तर लगा देती हूँ। तो बिस्तर में धैर्य ने ना पायदान भी रखे हुए हैं तो नीचे से उठा करके पायदान भी उस पर बेड में ही रखे हुए हैं उसने। और ये गद्दे इतने ज़्यादा हैवी हैं, इनको मतलब मैंने सुबह तो धैर्य के पापा से बोल दिया था कि बाहर रख दो करके, वरना तो ये बाहर डालते ही नहीं है। मतलब मुझे भी बहुत सोचना पड़ता है इनको बाहर डालने के लिए, अब बाहर डाले ही हैं और ये घर पर अभी नहीं है तो मुझे मजबूरी हो गया था इनको अंदर लाना, वरना मैं इन्हीं से कहती अंदर लाने के लिए। तो।
धैर्य भी कभी कभी नींद में टॉयलेट कर ही देता है तो आ, मैं ये प्रोटेक्टर भी बिछा देती हूँ। वैसे तो ये आजकल नहीं कर रहा है पर कभी कभी बच्चों को ठंडा सा लग जाता है जब कभी बारिश का मौसम होता है तो उस टाइम पे वरना नहीं करता है। आजकल थोड़ा सा <laughs> आदत सुधर गई है इसकी। तो कमरा मैंने थोड़ा बेड ठीक होता है ना कमरे में तो उसके बाद फिर पूरा कमरा अच्छा लगने लग जाता है। अगर बेड ही ख़राब हो ना तो फिर कमरे में कितना ही कुछ भी सही हो वो फिर अच्छा नहीं लगता। और बाहर भी मैंने आज कुछ भी ठीक नहीं किया था क्योंकि आज धैर्य भी सुबह से बस शैतानी करने में लगा हुआ था तो इस वजह से फिर मेरा मन नहीं हुआ। और अभी हो गया है शाम का टाइम, दोपहर में थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद अभी देखिए मौसम कितना ज़्यादा काला काला सा हो गया है। चारों तरफ़ घने घने बादल छा गए हैं। सुबह मौसम बहुत ज़्यादा बढ़िया हो रहा था और अभी जो है बहुत तगड़ी बारिश आने वाला हो गया है मौसम। और ये रहा हमारा आम का अचार। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, बस हल्दी और नमक लगा के रखा हुआ था ये। तो आम ने अपना पूरा जो है रस छोड़ दिया था, उसके बाद वो धूप में रखे रखे सूख भी गया था। तो तब जाके पापा ने इसमें आज दिन में ही तेल और अचार मसाला मिलाकर धूप में रख दिया है। तो एक आध दिन और रखेंगे हम इसे धूप में। और अभी बारिश आने वाला हो गया था तो मैंने आम का अचार भी अंदर रख दिया है। और थोड़ी देर पहले ही पापा ने अपना गद्दा भी डाला था धूप में सूखने के लिए। तो उस टाइम पे लग नहीं रहा था कि बारिश आने वाली है तो अचानक ही मौसम ख़राब हुआ है तो थोड़ी देर ही सूखा है गद्दा भी, उसके बाद मैं इसे नीचे ले गई हूँ। और अभी छत में ठंडी ठंडी हवा चल रही है, इसलिए पापा और धैर्य भी आ गए हैं छत में ठंडी ठंडी हवा खाने के लिए, क्योंकि अभी बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। और मैं भी आ गई थी छत में तो ये पेड़ों पे नज़र गई मेरी, कब से सोच रही थी इनकी गुड़ाई कर दूँ, क्योंकि क्या हुआ ना, मैं ये दो पौधे लेकर आई थी सीढ़ियों में रखने के लिए। तो ये इनमें से जो एक पौधा है वो तो अच्छे से खिल गया है, लेकिन जो दूसरा वाला पौधा है ना वो अच्छे से खिल ही नहीं पा रहा है, उसके पत्ते दिन पर दिन सूखते जा रहे हैं, अच्छे से लगा नहीं है वो, या पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। तो इसीलिए मैंने थोड़ा सोचा कि इनकी थोड़ा सेवा पानी कर दूँ, थोड़ा सा इनकी गुड़ाई करके इनमें थोड़ा सा मैंने खाद डाल दिया है। और अभी फिर बारिश आने ही वाली है तो फिर बारिश के पानी से और भी अच्छे हो जाएँगे, क्योंकि हम लोग कितना ही कितना ही पानी डाल देना तो जो बात बारिश के पानी में होती है ना वो हमारे डाले हुए पानी में नहीं होती है। और ये जो पौधे हैं ना, इनकी लाइफ बहुत ज़्यादा लंबी होती है, भले ही ये बहुत ज़्यादा लंबे हो जाए पेड़, लेकिन इनकी लाइफ ख़त्म नहीं होती है जहाँ तक मैंने देखा है। और जो छोटे वाले हम जो फूल लेकर आते हैं ना, फूल वाले पौधे, तो उनकी जो लाइफ है वो बस एक ही सीज़न तक की रहती है। तो इस वजह से ये वाले पौधे थोड़ा सा महँगे भी होते हैं उनसे। तो इसीलिए मुझे थोड़ा सा दुख भी हो रहा था कि यार ये दूसरा वाला पौधा क्यों नहीं खिल पा रहा है, क्योंकि मैं सीढ़ियों में रखने के लिए लाई थी। और अच्छे भी लगते हैं ना इस टाइप के ग्रीन प्लांट घर के स्टार्टिंग पॉइंट पर।
ये देख तूने ये गमला क्यों तोड़ा ये? गमला क्यों तोड़ दिया ये? गमला क्यों तोड़ा? अपनी गाड़ी अंदर लगाओ, चलो। जल्दी करो।
आपने देखा होगा धैर्य मेरे हाथ से कुदाल लेकर गया और ऊपर साइड पे जो मैंने गमले रखे थे तो उनमें वो लगा हुआ था कुदाल मारने में तो एक गमले में थोड़ा ज़ोर से मारा उसने तो उसके बाद वो टूट ही गया क्योंकि वो एक तो लाइट वेट वाले ही गमले थे, मैंने मीशो से मंगा रखे थे। तो मीशो से मंगाए थे या हाँ मीशो से ही मंगाए थे मैंने, वो सस्ते वाले थे लगभग ढाई सौ के नौ थे वो। तो इस वजह से वो, इसीलिए मैंने उनको छाया में भी रखा हुआ था ताकि वो ख़राब ना हो।
फिर आगे क्या है? लिटिल धैरू? Rain rain.
तो ये देखिए दोस्तों, झमाझम मस्त वाली बारिश आ गई है और बारिश आती है ना तो मेरा मन अंदर से खूब खुश हो जाता है बारिश को देख के। तो चलिए अभी इस व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो के साथ। I hope कि आप लोगों ने भी इस वीडियो को उतना ही इंजॉय किया होगा जितना मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करने में हूँ। तो चलिए, अगर आपको ये व्लॉग।